Hello everyone, welcome back to the channel. पहुंच गए हम लोग उदयपुर। सामान हमारा पहले ही आ गया था अजमेर निकलने से पहले, और अब इस सबको अनपैक करना और फिर अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करना एक बहुत बड़ा टास्क होने वाला है। थोड़ा सा सामान हम लोग अनपैक कर चुके हैं और फिर उसके बाद हमने बनाई है चाय। और हाँ, इस बार चाय हम लोगों ने बनाई है इंडक्शन पे। मैं इस बार घर से लेकर आई हूँ इंडक्शन। मेरे पास जो भी नए बर्तन थे वो सारे इंडक्शन बेस्ड थे, इसलिए मुझे लगा कि मुझे इस वक्त एक इंडक्शन ले लेना चाहिए। और जब भी हम लोग ऐसे शिफ्टिंग वाला चीज़ होते हैं तो गैस अरेंज होने में कुछ टाइम तो जाता है, तो तब तक इतना कुछ प्रॉब्लम होती नहीं है अगर आपके पास थोड़ा सा भी कुछ ऑल्टरनेटिव अवेलेबल हो। तो हम लोगों ने अभी खाए हैं पराठे, मम्मी ने पराठे बना कर दिए थे और ये ढेर सारी सी मिठाइयाँ। शाम को निकले हम लोग बाहर और थोड़ा सा स्ट्रीट फूड एंजॉय करते हुए हम लोग पहुँचे मॉल। हमें कुछ इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस थी जो ख़रीदनी थी ऑनलाइन, कुछ समझ नहीं आ रहा था, सोचा शोरूम पहुँच कर देखते हैं, शायद कुछ चीज़ें क्लियर हो, बट नो, कन्फ्यूजन और बढ़ गया था। आज है नेक्स्ट डे, मैं बना रही हूँ लंच में मिक्स वेज और ये सब कुछ मैंने लिया नहीं है। मैं इतना जल्दी ये सब कुछ यहाँ परचेज़ नहीं करती क्योंकि मेरे पास फ्रिज नहीं है, लेकिन ये सब कुछ मुझे मम्मी ने दिया है। और इस बार मुझे वेजीज़ का तो फिर भी पता था, लेकिन दूध जो मैंने कल चाय बनाई थी आते ही, उसका दूध भी मुझे मम्मी ने दिया था। और ये बात मुझे स्टेशन पर रात को दो बजे उन्होंने मुझे बताई है कि दूध भी है, तुम जाते ही चाय बना सकती हो, तुम्हें बाहर नहीं जाना पड़ेगा किसी को भी लेने के लिए। गाजर, फ्रेंच बीन्स, टमाटर, इनफैक्ट धनिया जो कि बहुत ज़्यादा लास्ट भी नहीं करने वाला है, बट फिर भी उन्होंने दिया है। और फ्रेश हल्दी, कैप्सिकम, अदरक, मटर, गोभी और बहुत सारे फ्रूट्स भी। सच में एक हफ़्ते तक बिल्कुल सब्जियों की ज़रूरत ही नहीं है। और सच में जो मम्मी का मोटिव है वो कल हम लोगों ने फ़ील भी किया। हम लोग आते ही अनपैकिंग में लग गए थे और जब हमें भूख लगी तो हमारे पास सारा सामान था। बहुत ही जल्दी पाँच मिनट के अंदर हम लोगों ने चाय बनाई और नाश्ता कर लिया। ना बाहर जाकर हमें दूध लाने की ज़रूरत पड़ी, ना ही हमें नाश्ता ख़रीदना पड़ा। सब कुछ घर पर बहुत ही ईज़िली अवेलेबल था। Thank you mommy. आ गए इसमें बस यही है, कर दो बंद।
हाँ इसको इसको।
वो छोटे छोटे हैं ना, अलग।
आज से प्रशांत ने ऑफिस ज्वाइन कर लिया है। आज प्रशांत का फ़र्स्ट डे है ऑफिस में। आज डिनर में मैंने बनाया है मलाई मेथी मटर पनीर। पनीर मैंने इसमें ग्रेट करके ऐड किया है। वाइट ग्रेवी में जब भी बनाती हूँ तो उसमें मैं क्यूब्स में ऐड करती हूँ, लेकिन दोनों ही वेरिएंट में ज़रूर से पनीर डालती हूँ, बहुत अच्छा लगता है। और ये एक ब्लैंकेट है जो मैं लेकर आई हूँ इस बार घर से। And this blanket is from Signature from their platinum series. बहुत ही अच्छा लगा मुझे। आप लोगों को कैसा लगा ये भी और आगे आने वाला जो भी कुछ मैं आपको दिखा रही हूँ मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। ये एक सेट है जो हम लोगों ने लखनऊ से लिया था। बाकी कुर्ते मैं आपको पहले दिखा चुकी हूँ। ये हमने प्रशांत के बड़े भाई के लिए एक सेट लिया है। स्काई ब्लू कलर का कुर्ता है, वही लखनवी वर्क है। और ये एक बहुत ही प्यारी सी कुर्ती जो मैंने ली है अपने लिए। ये कुर्ती जैसे ही उन्होंने दिखाई थी ना, मुझे और प्रशांत को एकदम से पसंद आ गई थी। ये इतनी ज़्यादा अच्छी लगी थी एकदम दिखाते ही। और ये जॉर्जेट फैब्रिक में है। इससे पहले भी जो मुझे प्रशांत ने एक लखनवी वर्क वाला सूट गिफ्ट किया था वो भी जॉर्जेट में था। और जो इसके ऊपर वर्क है वो लखनवी वर्क के साथ साथ इसमें कुछ मुकेश वर्क किया हुआ है, जो भी आपको शाइनी शाइनी दिख रहा है उस काम को मुकेश वर्क कहते हैं। तो वो एक चीज़ मुझे बहुत इम्प्रेसिव लगी थी जब मैंने फ़र्स्ट टाइम इस तरह के सूट देखे थे। और जो इसका बैक है वो टिपिकल जो लखनवी कुर्तियाँ होती हैं उसमें एक बहुत बड़ी सी बूटी दी होती है नेक पे और फिर पूरे में छोटी छोटी बूटियाँ। और ये एक कुर्ती जो मैंने ली है वो है ग्लेज़ कॉटन में। इससे पहले मैंने जो भी ये दो सूट लिए हैं वो दोनों जॉर्जेट फैब्रिक में है। ये ग्लेज़ कॉटन है, बहुत ही प्यारा शाइनी मटेरियल है, लखनवी वर्क है अगेन। मुझे कुछ भी मतलब कोई सूट का मटेरियल या कुर्ती इस तरह से चाहिए थी जो कि डबल शेड में हो, तो इसमें बहुत प्यारे प्यारे सूट भी हम लोगों ने देखे थे। जॉर्जेट में भी कुछ कुर्तियाँ थी। काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस था पता है, कुछ ही एक को चूज़ करना, बट फाइनली मैंने ये एक लेमन कलर का कुर्ती ली जिसमें कि ऊपर लाइट येलो कलर है, नीचे डार्क, आप लोग देख ही सकते हैं, डबल शेड है। और ये मैंने एक लिया है प्लाज़ो जो कि बहुत ही ज़्यादा घेर वाला है। मैंने अभी तक इतना घेर वाला कोई प्लाज़ो नहीं पहना है। और इस मटेरियल की एक ख़ास बात है कि मैं इसे कितनी बार भी you know die करा सकती हूँ, मनचाहा कलर इसे दे सकती हूँ। अभी ये प्योर वाइट है, आप इसे भी ऐसे भी पेयर कर सकते हैं किसी के साथ भी। इन दोनों कुर्तियों पर ये बहुत अच्छे से जाएगा। लेकिन अगर हम चाहें तो इसे कोई भी कलर में डाई करा सकते हैं। ऑब्वियसली आप पहले लाइट कराएं फिर कभी डार्क करा सकते हैं। तो कितनी बार भी मैं इसे डाई करा सकती हूँ। उन्होंने मुझे बोला, मेरे पास टाइम नहीं था इतना वरना शायद मैं वहीं पर इसे एक्चुअली मेरे दिमाग में कुछ है आ, मैं इसे क्या कुछ इसके साथ करने वाली हूँ इसे वाइट पहनूँगी या फिर कुछ डाई करूँगी वो मैं बाद में आप लोगों के साथ में डिस्कस करूँगी जब करा लूँगी। ये ऐसे भी वैसे बहुत अच्छा लग रहा है दोनों ही कुर्तियों पे। सो, चलिए गाइज़ ये था मेरा आज का छोटा सा एक व्लॉग। अब मैं आप लोगों से मिलूँगी फिर से बहुत जल्दी एक नए व्लॉग में। तब तक के लिए bye bye love you all take care.